नमस्कार में बॉबी जा, MNS निज़ार में आप सबी का सबागत है, आईए देखते हैं आज की खास खबर तो जिल में जिल की दर्वासे पर बेल पर है, वे केंदरों में मौजूद सरकार नहीं चाहते पीएम मुदी मुझब परपूर में आयोजित विजय संकल प्रेली को संभूधित करते वे परधान मंतरी नरेंदर मुदी ने कहा ये लहर नहीं ललकार है, एक बार फिर मुदी सरकार है, लिची और आम जैसी मिठा स्वीट सीटी में ही संभूख है, यहां आई भीड कई लोगों के लिए कर प्रवाट पैदा करेगा, चार चर्णों के बाद ये लोग चारों खाने चित्त हो जाने वाले हैं, पीम मुदी ने कहा कि उनकी ताकत बढ़ाने का मतलब है बिहार को फिर से पीछे ले जाना, नितिरस जी, पासवान जी, सुनील जी, सभी के प्रेतनों से बिहार ने पुर अनगुंडागर्दी घोटाला की वापसी, बिम ने कहा कि ये चाती में बटवारा अपना स्वार्थ साथ रहे हैं, जो जेल में जेल की दर्वाजे पर हैं, जो बेल पर है वे सब केंदर में एक मजबूत सरकार को बरदास्त नहीं करना चाहते हैं, उन्हें हर काम का हिसाब देना होगा, गरिब का एक एक पैसा लोटाना होगा, भगड़ों को भारत वापस आना ही होगा, स्वार्थ और अपने हीद के लिए महाम मिलावट वाले की मन्शा समझनी चाहिए, ये इतनी सीटों पर भी नहीं लड़ रहे हैं कि लोग सभा में नेता विपक्ष का पद भ सह मालिक नेस वाडिया को जापान की एक कोट ने ड्रक्स रखने के आरोप में दो साल की सजा सुनाई है, नेस को इस साल मार्च में उत्तरी जापानी दूइप होकाइडो के नियू चिटोज हवाई अड़े पर की रफ्तार किया गया, उसके बाद से उन्हें अग्याद जेप में करीब 25 ग्राम कैनिबिस रिजीन पाई गई, नेस के एक स्थान या स्टेशन की जानकारी के अनुसार कहा गया है कि नेस वाडिया की जेप में ट्रक्स होनी की पुस्ट्री, स्नीफर डॉग भी, 47 साल के नेस वाडिया ग्रूप के चेर्मेन नुसली वाडिया के और डॉलर की कुल संपती के साथ भारत के सबसे अमीर कारोबारियों में शामिल है, नेस वाडिया समूप के सभी यूनिट्स के निर्देशक है, इसी समूप को 1736 में इस्ट इंडिया कंपनी के लिए जाहाज बनाने का मसोधा मिला था, अब वाडिया समूप, बिस्किट कं और हैं मामले पर सुप्रीम कोट ने राहुल गांधी को लगाई, फटकार कॉंग्रिस अध्यक्ष ने मांगी माफी, सुप्रीम कोट ने मंगर वारती से अप्रील को अव मारना मामले पर सुनभाई करते हुए, कॉंग्रिस अध्यक्ष राहुल गांधी को फटकार लगाई सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमने कभी नहीं कहा कि चौकीदार चोर है फिर कोर्ट का हवाला देते हुए राहुल गांधी ने आरो क्यों लगाया इस पर राहुल गांधी ने सुप्रीम कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट से मैं भी चौकीदार बयान पर इस बारखेत की जगह माफी मांगी है राहुल कांधी के तरफ से सुप्रीम कोर्थ में पेश उनके वकील और कॉंग्रस निता अभी शेक मनू सिंग भी ने मापी मांगी है करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देखने बाद